नार्ब करता है आप सबी कैम teknolo चैनल में और आज की जो वीडियो रहेगी फ्रेंटS वो फाइल से सम्बंदित रहेगी यानी कि फाइल से सम्बंदित इंपॉर्टेंट question और थेोरी की पूरी complete class रहेगी तो वीडियो को और तक देखना फ्रेंटS और वीडियो देखने से पहले से फ्रेंड्स अगर आप लोगों से रिक्वेश्ट अगर आप चैनल पर नए यूजर है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सामने बेल आइकन जरूर दबा लीजिए तकि मेरी आने वादी नैस्ट वीडियो के अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके तो सुरू करते हैं फ्रेंड्स Q&A की वीडियो तो फ्रेंट साथ बात करेंगे फाइल से संबंदित यानि कि फाइल से संबंदित एक्जाम में या आई टाई के एक्जाम में हो या गॉवर्मेंट एक्जाम में हो किस प्रकार के कोईशन पूछे जाते हैं तो मैं थेयोटिकली आपको बता देता हूं कि फाइल से संबंदित क्या क्या कुश्चन अक्सर एक्जाम में पूछे जाते हैं तो समसे पहले बात करते हैं फ्रेंस के फाइल होती ही किस प्रकार की है तो जो फाइल होती है इस प्रकार की इस प्रकार की एक फाइल होती है इस प्रकार की कुछ फाइल होती है इस पर यह लाइन होती है इस प्रकार की फाइल होती है तो जो यह फाइल होती है जो फाइल होती है वो किस मैटल की बनाई जाती है किस metal metal की बनाई जाती है जाती है option दिये रहेंगे friends जैसे की high carbon steel, high speed steel tool steel, cast steel इस परकार के आपको option मिले वह होंगे तो जो file होती है friends वो बनाई जाती है tool steel की tool steel की file बनाई जाती है जो में साथी है tool steel की file बनाई जाती है और high carbon steel की भी file बनाई जाती है ठीक है high carbon steel की भी file होती है जब option में friends अगर exam के option में tool steel भी दे रखा, high carbon steel भी दे रखा तब इसमें जो correct answer होगा वो होगा tool steel और जब माना tool steel नहीं दे रखा और high carbon steel option में है तो option में correct answer फिर high carbon steel होगा तो file जो होती है friends वो high carbon steel, tool steel की बनाई जाती है और इसकी जो पूरी body होती है friends जो उसकी पूरी body है यह hard वो टेमपर कर दिया जाता है hard वो टेमपर रहता है friends यह पूरी body जो होती है file की यह hard वो टेमपर होता है हार्ड और इसको टेंपर किया जाता है जो पीछे का हिस्सा होता है इसको कहते हैं इसको सोल्डर कहते हैं जो इसको सोल्डर कहते हैं और यह जो हिस्सा होता है इसको टैंग के नाम से जाना जाता है यानि कि यह जो हिस्सा होता है टैंग यह सौप्ट होता है फाइल में हमें सा soft soft होता है ताकि यह लकडी में जब इसके handle हैंडल लगा जाता है लकडी का जब इसमें handle लगा जाता है तो वो आसानी से इसमें Videos रखाज मोगते हैं तो इसको लिए इसको Kang वाले this guys soft रखा ज़ाता है और बाकि जो इससा होता है friends यहां से लेके है औहले यहां तक लैंथ फाइल की जो लैंध है लैंध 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 होती है यह पूरा हर्ड那व टैंपर कि आ जाथा फाइल का यानि कि पूरी बोडी यह जो हिस्ता होता क्यों स्को प killers कहते हैं फाइल का यह इ सब्पो कहलाता है यह जो साइब में ब्लेख रहे हैं इनको एज के नाम से जाना जाता है एज और यह जो होते हैं फ्रेंट्स यहां इसको फेस कहते हैं फाइल का फेस फाइल का इसको face का जाता है और यह जो होता है इसको heel भी का जाता है heel और हम इससे rough चीज और यह जो होता है यहाँ पर taper वाला हिस्सा जो होता है उसे solder का जाता है solder solder का जाता है तो exam में question इस प्रकार से वो पूछ लेता है कि फाइल second question अगर माना हो पूछ ले कि file की file का कौन सा कौन सा part hard wood temper hard wood temper नहीं किया जाता तो जो file का होता है friends hard wood temper नहीं किया जाता वो कौन सा नहीं किया जाता टैंग टैंग यानि कि पीछे वाला जो हिस्सा होता है नोकिलादार हिस्सा उसको हमेसा hard wood temper नहीं किया जाता बागी पूरी body file की hard wood temper किया जाता तो answer question इस प्रकार से वो पूछ लेता चार वो आपको option दे देगा जैसे देगा point age face और साथ में tank तो टैंग इसमें correct answer हो जाएगा कि file का जो hard or temper नहीं किया जाता हूँ है और दूसरा वो question पूछता है जैसे कि friends जो file होती है उसका जो हिस्सा होता है जो time होता है वो मुलायम होता है इसमें जो है handle fit किया जाता है और file के मुख्यत जो parts है और फ्रेंट्स में आपको बता चक्क हूँ point age, face and shoulder and heel and tank जो इसका वर्गी करण है वर्गी करण जो file का वर्गी करण होता है friends, वह file कुछ वर्गी के जो किये जाता है वह कुछ चार प्रकार से किया जाता है यानि कि फोर्प्रकार के जो होता है वर्गी करन फाइल को किया जाता है फूर्थ प्रकार के फर्स्ट जो होता है उसकी लंबाई लंबाई होती है और सेकेंड जो हता है फ्रेंड्स वो ग्रेड ग्रेड के अनुसार भी इसे दर्साया जाता है और थर्ड जो हता है फ्रेंड्स होता है आकार आकार के अनुसार भी से दर्शाया जाता है और फोर्ट जो होता है अब कट कट के अनुसार यानि कि सिंगल कट है कि डबल कट है ग्रेट के अनुसार कट के अनुसार लंबाई के अनुसार और आकार के अनुसार फाइल को वर्ग गिरित किया जाता है वर्गिकित करत किया जाता है तो फाइल को हमेशा फ्रेंट्स चार परकार से वर्गित किया जाता है लंबाई आकार और ग्रेड और कट के अनुसार इसे वर्गिकित करा जाता है लंबाई के बात करूं फ्रेंट्स तो जो लंबाई होती है फाइल की जो लंबाई होती है फाइल की जो लंबाई होती है फ्रेंट्स वो हील से लेके हील यहां से लेके हील से लेके यहां से लेके और पॉइंट तक हील से लेके पॉइंट तक की जो लंबाई होती है उसे लंबाई के अनुसार फाइल को दर्साया जाता है लंबाई के अनुसार हम इसा फाइल को दर्सा आया जाता है हील और पॉइंट यानि की हील यहां से लेके और पॉइंट तक इसके अनुसार ही लंबाई के अनुसार हम फाइल को दर्सा आते हैं लंबाई जो होती है फाइलों की जो फ्रेंड्स वो होती है फाइन कारियों के लिए जो 100-200 mm तब की लंबाई की जो फाइल होती है फ्रेंट्स वो फाइन कारियों के लिए यूज होता है फाइन कारियों के लिए उसका यूज किया जाता है और जो 200 से लेके साड़े 400 mm तक जो फाइले होती है फ्रेंट्स दोसों से लेकर 400 mm तक की जो फाइले होती है वो बड़े कारियों के लिए यूज़ होता है बड़े बड़े कारियों के लिए इनका यूज़ किया जाता है 200 से 400 के लिए हमें साब बड़े कारियों के लिए यूज किया जाता है फाइल है जो 200 से 450 लंबी होती है फ्रेंट्स फाइल है वो बड़े कारियों के लिए उनका यूज किया जाता है बड़े कारियों के लिए उनका यूज किया जाता है और जो 100 से 200 mm की लंबाई के लिए हो फाइन यानि की स्मूथ क वारे में तो जो फ्रेंड्स फाइले होती हैं वो कई पर आकार की होती है जैसे कि फ्लेट फाइल फ्लेट फ्लेट फाइल फ्लेट फाइल जो होती है फ्रेंड्स इसका जो एक्षन होता है क्रोस एक्षन ये cross section में होती है फ्लेट फाइले cross section में flat फाइले होती है और आईताकार होती है cross section में आईताकार होती है जो flat फाइले होती है cross section में कैसे होती है आईताकार यानि कि इस प्रकार की फाइले होती है तो ये आईताकार है न तो आहिताकार क्रोस सेक्शन में flat file है, इनका जो taper होता है, आगे का taper होता है, Mine friends जो वोता है, एग बटे तीन भाग जो ओता है isका, जो क्या होता है? Het paper होता है, एक बटे तीन भाग टेqua, और दो बटे 3 समानतर क्योंकि एक्जाम में वह है कि file का जो Flet File का जो ऐधाकार फरेट फाइन में जो taper होता है inteosium फाइल में ज्रि Studios लेता है कि फ्लेटर सब्सक्राइल ios file में Mrs. Elibe bo youtuber कि तना होता है कि तना भाग यह पर होता है कि तना भाग जो फॉपटा फाइल का जो होता है फ्रेंस से हैं व्यक्त टीर भाग्हा, यानि कि एक टेपर है एक भाग उसका टेपर है और बाकी तीन समांतर है तो उसी परकार से इसमें पूचह जाता है कि समांतर वाला भाग हितना है तो दो ब्ग्टा तीन भाग्हा होता है फ्रेंड्स फाइल का वो समानतर रखा जाता है समानतर रखा जाता है इसमें और इसमें दोनों फेस यानि कि जो प्राया दो फेस होते हैं तो दो फेस जो होते हैं क्या जैसे कि दो फेस जो फेस हैं तो सिंगल फेस डबल फेस यानि कि प्राया जो जातर यूज जो होता है और डबल कट फाइल यूज की जाती है डबल कट कट फाइल तो दोनो एज जिनके सिंगल कट दाते होते हैं यानि कि अगर ऐसे ऐसे फ्लेट फाइल पर अगर ऐसे हैं तो ये सिंगल कट दाते हैं सिंगल कट दाते हैं जा से सिंगल कट नाते हैं यह अगर फाइल इस प्रकार की आगर फाइल पर दोनों तरफ से हैं तो यह हो गया डबल कट फाइल हो गई यह डबल कट हो गई cut file हो गई ये single cut होगी ये double cut file हो गई क्योंकि exam में पूछ लेता है friends की single cut double fight अगर आपको आपको फिगर दे दिया जाता है एक exam में फिगर दे दिया जाता है कुछ इस प्रकार का आपको figure बना के दे देंगे और इस पर कुछ line है खीज देंगे और उसके बाद option देंगे कि यह कौनसी फाइल है यानि कि यह जो फाइल है वो कौनसी फाइल है सिंगल कट फाइल है यह डबल कट फाइल है सिंगल कट है सिंगल कट है यह डबल कट है तो यह जो immigrants हुँ है सिंगल कट और जब double cut की बात आते हैं तो friends यही फाइल ऐसे बना दो तो यह से दोबल कट फाइल है इसको double cut file कहते हैं तो अब बात करते हैं, friends cut की cut के नुसार cut के नुसार फ्रेंडस फाइल होती है चार प्रकार की cut के नुसार भी चार प्रकार की होती है friends first single cut single cut file जो मनें आभी आपको थोड़ी देर पहले बताई थी double cut and third rasp cut fourth curve cut करवड कट चार प्रकार की कट के नुसार फाइल होती है फ्रेंट्स फर्स्ट जो सिंगल कट होती है फ्रेंट्स मैंने आपको बता था कि सिंगल कट फाइल जो होती है वो जिस प्रकार की होती है जिस पे सिंगल लाइन होती है वो सिंगल कट फाइल है फ्रेंट्स ठीक है है डबल इसमाएं यानि कि हם कुछ इस प्रकार के फाइल होती है के तो क्या होगा है डबल कट फाइल यह सिंगल कट Ministra अब आते हैं रास्प कट फाइल की है रास्प कट फाइल कुछ फ्रेंड से इस प्रकार क्यों यह रраст है है । friends جو बने होते हैं घोडे के जो पाऊं होते हैं कुछ इस प्रकार के होते हैं तो उसको rasp cut file क्याते है .rasp cut rasp cut final के नाम से उसे जाना जाता है fourth file जो और फ़ंद्स जो करव aCut file है करव aCut file में हमें सब friends को करव aCut file होती है puros वो अंदर से round होती है, कुछ इस प्रकार की, तो इसको curve cut file के नाम से जाना जाता है, curve cut, क्योंकि exam में पूछ लेता है कि rasp cut file का use कहां करते हैं, तो rasp cut file का use friends हमेशा लकड़ी, चमड़े, soft metal को काटने के लिए उसका प्रियोग किया जाता है, अब बात करते हैं friends, grade के, grade के बारे में, grade के अनुसार, file कितने परकार, कितने परकार की होती है, तो जो grade के अनुसार होती है friends, वो 5 परकार की file होती है, 5 परकार की, grade के अनुसार, 5 परकार की file होती है, परजप्रकार की फाइल होती है ग्रेड के नुसार, फर्स्ट होती है फ्रेंट्स, रफ फाइल, रफ फाइल, इसका प्रियोग करते हैं फ्रेंट्स वो करते हैं, प्रियोग, जो है फ्रेंट्स अधिक मात्रा में और सीगरता से धादू काटने के लिए इसका प्रियोग करते ह हमें ज्यादा माल काटना है अधिक धातू काटनी है तो उसके लिए हम rough file का प्रियोग करते हैं और friends उसके बाद आती है second पर bastard file बाश्टर्ड फाइल बाश्टर्ड फाइल जो आती है friends उसका प्रियोग हम अधिक मात्रा में धातू को कम करने के लिए करते हैं यानि कि इसका प्रियोग भी हम जैसे rough file का प्रियोग हम सीगरता से जल्दी से जल्दी और अधिक मात्रा में यानि कि इसमें हम जल्दी से जल्दी जल्दी से जल्दी अधिक मात्रा में हम धातू को काटने के लिए करते हैं उसी प्रकार हम इसका प्रियोग भी अधिक मात्रा दातों को कम करने के लिए किया जाता है Bustard prep file का प्रियोग भी same उसी प्रकार से किया जाता है और rough file का प्रियोग भी चुम क्या जाता है अब बात करते हैं प्रेंड second cut file की Second cut file चौथे थीन नमबर की second cut file का प्रियोग तो जो second cut होता है उसका जो प्रियोग होता है सेगंड कट फाइल का प्रियोग तो सेगंड कट फाइल का प्रियोग अच्छी फिनिसिंग लाने के लिए अच्छी फिनिसिंग लाने के लिए जो है हम सेगंड कट फाइल का प्रियोग करते हैं अच्छी फिनिसिंग लाने के लिए जो है हम सेगंड कट फा प्रियोग हम friends हमेशा करते हैं किस चीज के लिए कम मात्रा में धातू को दूर करने और अच्छी फिनिसिंग लाने के लिए हम स्मूथ फाइल का प्रियोग करते हैं कम मात्रा में material को कम मातरा में reduce करना यानि कि कम करना है तो उसके लिए और अच्छे finishing यानि कम material को कम भी गिसना है और अच्छे finishing भी चाहिए तो उसके लिए हमेशा smooth file का प्रयोग किया जाता है उसके बाद पांचवा है friends वो है dead smooth file dead smooth file का प्रयोग friends हमेशा परिसुद साइज बनाने के लिए और उच्छे degree में finish करने के लिए हम dead smooth file का प्रयोग करते हैं यानि कि last में job जब final करना हो final करने के लिए हम इस file का प्रयोग करते हैं यानि कि smooth finishing के लिए यानि कि उच्छे grade की smooth finishing के लिए हम dead smooth file का प्रयोग करते हैं यानि कि अब हमें final job बनाना है final बनाना है तो उसके लिए हम dead smooth file का प्रियोग करते है और friends और friends जो है एक question ये भी file से संबंदी तो exam में पूछ लेता है कि file का file का size कहां से लिया जाता है तो जो file का size होता है friends exam में वो दे देता है files के parts के नाम दे देगा option में तो जो friends इसका correct answer होगा वो होगा point से heel तक की लंबाई point से heel तक की लंबाई से file का size लिया जाता है यानि कि यह जैसे file है कोई file है यह file है इस प्रकार की यह file है ठीक है यह उसका point है तो यहां से लेकर यहां तक की जो दूरी है friends उससे file का size लिया जाता है यानि कि point से लेकर heel तक की बीच की जो दूरी है इससे ही file का size लिया जाता है इसको question पूछ लेता है और exam में मैंसा कि file का size कहां से लिया जाता है तो इसको correct याद रखना कि file का size point से heel तक की बीच की दूरी से लिया जाता है तो अब बात करते हैं file के प्रकार के बारे में file के प्रकार यानि कि file कितने परकार की होती है तो friends file कितने परकार की होती है इससे relative video मेरी आने वाली जो nest video रहेगी friends उसमें मैं आपको बताऊँगा कि file से file जो होती है कितने परकार की होती है आकार के अनुसार भी और उस flat file किस परकार की file होती है half round या फिर hand file जी मिलते हैं नेश्ट वीडियोग के अपडेट में झाल झाल